हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. आज का वीडियो हमारा जॉब्स के रिगार्डिंग रहने वाला है। अगर आप नवोदय विद्यालय के अंदर एज ए टीचर जॉब करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि नवोदय विद्यालय के अंदर शिक्षकों की भर्ती के लिए एक नोटिफिकेशन जारी हो चुका है या एडवर्टाइजमेंट जारी हो चुका है। आज के इस वीडियो में डिटेल में मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से पदों पर ये वैकेंसीज निकली हुई है या कौन-कौन से सब्जेक्ट्स के अंदर टीचरों की वैकेंसी निकली हुई है और कहाँ पर ये वैकेंसीज हैं, कैसे अप्लाई करना है, क्या इसमें सिलेक्शन क्राइटेरिया रहने वाला है और क्या इसमें आपकी सैलरी स्ट्रक्चर रहने वाली है। तो एक एक करके इन सभी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले आपको बता दूं कि इस भर्ती प्रक्रिया में जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो केवल आपका ऑनलाइन इंटरव्यू के आधार पर ही आपकी नियुक्ति इसमें की जाएगी या आपका सिलेक्शन इसमें किया जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस जानकारी को जानने के लिए तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। ये देखिए, ये मैंने नवोदय विद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट को यहाँ पे ओपन किया हुआ है। तो यहाँ पर जब हम नवोदय विद्यालय के अंदर शिक्षक भर्ती का लिंक पर हम क्लिक करते हैं तो ये कई चीज़ें यहाँ पे आपको मिलेंगी। नोटिफिकेशन है, इंस्ट्रक्शन एंड गाइडलाइंस हैं, उसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, टेंटेटिव वैकेंसी पोजीशन है क्लस्टर वाइज, उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म है और उसके बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है। तो ये जो पीडीएफ में आपको मिलेगा, जो ऊपर की जो चार पांच चीज़ें यहाँ पे दी हुई है, ये पीडीएफ फॉर्मेट में यहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो ये सारी मैंने डाउनलोड करके रखी हुई है, जो कि एक एक करके आपको वीडियो के माध्यम से आपके साथ शेयर कर लेता हूँ ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे इस भर्ती के रिगार्डिंग। ठीक है, ये देखिए, ये इसका नोटिफिकेशन है। इसमें नवोदय विद्यालय समिति क्षेत्रीय कार्यालय जयपुर की तरफ से ये एडवर्टाइजमेंट जारी किया गया है। इसमें जो विभिन्न श्रेणी के जो शिक्षक हैं, जैसे कि कला अध्यापक हैं, संगीत अध्यापक है, शारीरिक शिक्षक जिसमें महिला एवं पुरुष दोनों हैं, और पुस्तकालय अध्यक्ष के रिक्त पदों के लिए संविदा आधार पर सेवाएं प्राप्त करने हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र दिनांक 25/11 तक आमंत्रित किए जाते हैं। यानी कि इसकी लास्ट डेट है 25/11/2020 इसमें रहने वाली है। इसकी जो पूरी डिटेल है, ये वेबसाइट का यहाँ पे यूआरएल एड्रेस दिया हुआ है। इस वेबसाइट को आप विजिट करके भी इसके बारे में देख सकते हैं। उसके बाद हम बाकी चीज़ें भी देख लेते हैं कि क्या-क्या इसका क्राइटेरिया है, क्या गाइडलाइंस है अदर, वो भी मैं आपको बता देता हूँ।
ये देखिए, ये जो है सेकंड ऑप्शन था जिसमें इंस्ट्रक्शंस एवं गाइडलाइंस थी। इसमें क्या मेंशन किया गया है कि यहाँ पे एक लिंक भी यहाँ पे दिया हुआ है for the post of creative teachers, यानी कि जो विविध शिक्षक होंगे जैसे कला का अध्यापक है या म्यूजिक का है, तो उसके लिए एक लिंक यहाँ पे दिया हुआ है। इस लिंक पे गूगल लिंक है, इसमें आपको अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे या एप्लीकेशन फॉर्म है वो अच्छे से भरकर इस लिंक पे आपको अपलोड करने हैं। उपरोक्त लिंक के माध्यम से आप अपना आवेदन करते हुए वांछित दस्तावेज निम्न क्रम में दो पीडीएफ फाइल के माध्यम से अपलोड करें। फर्स्ट पीडीएफ फाइल में एप्लीकेशन फॉर्म होगा, सेकंड पीडीएफ फाइल में आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे जिसमें आपका टेंथ का मार्कशीट होगा, प्लस टू का मार्कशीट होगा, उसके बाद डिग्री मार्कशीट होगी for all years, post graduate अगर आपने किया हुआ है तो पोस्ट ग्रेजुएशन की मार्कशीट होगी, सी TET अगर आपने किया हुआ है तो सी TET की मार्कशीट होगी, B.ED अगर आपने किया हुआ तो B.ED की, and M Phil P H D वगैरह वगैरह अगर आपने किया हुआ है तो वो आपको अपलोड करने हैं। अब हम इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की बात कर लेते हैं कि कहाँ पे B.ED और TET यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है, जैसा कि मैंने थंबनेल में लगाया हुआ है, तो वो आपको दिखा देता हूँ कि क्या-क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस यहाँ पे मांगी गई हैं। ये देखिए, ये यहाँ पे इसकी जो रिक्रूटमेंट रूल्स है for art teacher in Navodaya Vidyalaya, name of the post यहाँ पे आर्ट टीचर लिखा हुआ है, ग्रुप बी के अंदर ये आती हैं। पे स्केल इसका चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ यहाँ पे रखा गया है। मिनिमम पे स्केल आपको ये मिल, मिलेगा, ठीक है। एज लिमिट यहाँ पे थर्टी फाइव ईयर्स रखी गई है कि थर्टी फाइव ईयर्स तक के कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की अगर हम बात करें तो सबसे पहले है four years recognised diploma in any discipline of fine arts as drawing, painting, sculpture, graphic arts, crafts after passing senior secondary examination और इक्विवेलेंट। यानी कि प्लस टू पास करने के बाद अगर आपने चार साल का डिप्लोमा किया हुआ है इन फाइन आर्ट्स में, जैसे कि drawing, painting, sculpture, graphic arts या क्राफ्ट में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। या फिर सेकंड ऑप्शन में क्या है कि अगर फाइव इयर्स रिकॉग्नाइज्ड डिप्लोमा आपने किया हुआ है in the discipline of fine arts, drawing या इन सभी स्ट्रीम्स में आफ्टर टेंथ और इक्विवेलेंट, टेंथ के बाद अगर आपने पाँच साल का डिप्लोमा किया हुआ है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने प्लस टू के बाद चार साल का डिप्लोमा किया हुआ है तो भी आप इसमें इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तीसरे ऑप्शन में आपको क्या दिया हुआ है कि degree in fine arts crafts from a recognised university, अगर आपने डिग्री की हुई है फाइन आर्ट्स में, क्राफ्ट्स में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फोर्थ ऑप्शन में यहाँ पे लिखा गया है कि B.Ed degree in fine arts from regional college of education, अगर आपने बैचलर ऑफ एजुकेशन की डिग्री की हुई है फाइन आर्ट्स में तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि B.ED यहाँ पे ऑप्शनल है, यहाँ पे बाकी अदर क्वालिफिकेशंस भी यहाँ पे दी गई हैं, अगर अदर क्वालिफिकेशंस आपके पास हैं तो भी आप इसके लिए डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद है सेकंड है यहाँ पे फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए। फिजिकल एजुकेशन टीचर के टीचर के लिए जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है bachelor's degree in physical education from a recognised university या डी पी एड अगर आपने किया हुआ है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। वर्किंग नॉलेज आपको इंग्लिश और हिंदी की होनी चाहिए और अदर रीजनल लैंग्वेज आपके होनी चाहिए, ठीक है। तो इसमें भी बीएड या TET यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है। तो म्यूजिक टीचर के लिए भी ऐसे ही क्वालिफिकेशंस रहने वाली हैं। इसमें भी बीएड या जो टीईटी का जो एग्ज़ाम होता है वो मैंडेटरी नहीं है। एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये मैं बता दूँ कि ये जो जितनी भी वैकेंसीज़ हैं ये सभी कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड वैकेंसीज़ हैं, रेगुलर बेस्ड वैकेंसीज़ ये नहीं हैं। और इसमें जो टाइम पीरियड दिया हुआ है, period of probation if any, यहाँ पे टू इयर्स यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है, टू इयर्स के लिए ये है।
उधर बैठो सामने मेरा हाथ टेढ़ा हो रहा है।
और इम्पोर्टेंट क्या है इसमें वो हम देख लेते हैं। ये जो है एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि आपको फिलअप करना है। यहाँ पे साफ साफ तौर पर मेंशन किया गया है कि for engagement of creative teachers purely on contract basis for the session 2022-2021, ठीक है। इसमें आपको नेम ऑफ क्लस्टर अप्लाई करना है, जिस एरिया के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। Application for the post of, जैसे कि म्यूजिक टीचर के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं या आर्ट टीचर के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो, ठीक है। उसके बाद अपनी डिटेल्स है, नेम है, डेट ऑफ बर्थ है, फादर हस्बैंड नेम, आपका address, contact numbers, category to which you belong. उसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस आपको एंटर करनी है, टीचिंग एक्सपीरियंस अगर है तो वो एंटर करना है। इसके साथ साथ आपको जो है मार्कशीट आपको लगानी है, जैसे टेंथ की, ट्वेल्थ की या डिग्री की जो भी आपने की हुई है, और इन सब की दो पीडीएफ फाइल आपको बनानी है, जिसमें फर्स्ट पीडीएफ फाइल में आपका एप्लीकेशन फॉर्म होगा, सेकंड पीडीएफ फॉर्म में आपका जो है ये सारी मार्कशीट होंगी या एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट्स वगैरह होंगे। तो उसको फिर जो लिंक मैंने आपको शो किया था कि गूगल लिंक वहाँ पे दिया हुआ है, उस लिंक पे आपको अपलोड करना है। एंड देयर आफ्टर आपका एक वर्चुअल इंटरव्यू होगा या ऑनलाइन इंटरव्यू होगा, depending on the performance in virtual interview आपका सिलेक्शन वहाँ पे किया जाएगा। तो ये इस भर्ती के बारे में बेसिक डिटेल्स हैं। फिर भी अगर आपका कोई कमेंट है तो आपका कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी। अगर इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ ही इस तरह की अपडेटेड इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। एक ऐसे ही नए वीडियो नए कंटेंट के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।